नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आज की एक और न्यू review video में। तो भाइयों, आज हम एक ऐसे ट्रैक्टर का रिव्यू करने जा रहे हैं जिसमें कंपनी ने पूरा ट्रैक्टर ही चेंज कर दिया, इसका इंजन भी चेंज कर दिया। पहले जो ट्रैक्टर आता था वो बहुत ज़्यादा डीजल खपत थी उसकी, लेकिन अब कंपनी ने इसमें काफ़ी सुधार किया इसके इंजन में, अब काफ़ी कम इसकी डीजल खपत कर दी। भाइयों, ये स्पेशली रोटावेटर के लिए बनाया है कंपनी ने। चलिए अब बात करते हैं इस ट्रैक्टर के फ्रंट में। तो भाई फ्रंट पावर स्टेयरिंग की, तो भाई इसमें आपको डबल एक्टिंग पावर स्टेयरिंग के अंदर आता है। और भाइयों इसमें पावर स्टेयरिंग के सिलेंडर पे भी कंपनी कवर लगा के देती है, ठीक है भाइयों। और भाई अगर बात करें इसकी फ्रंट एक्सल की, तो भाइयों हैवी ड्यूटी एडजस्टेबल इसका फ्रंट एक्सल है। और फ्रंट में ही कंपनी इसमें आपको लगभग साठ किलो का बम्पर लगा के देती है, इसे आप बढ़ाकर एक क्विंटल तक कर सकते हैं। और इस ट्रैक्टर में आपको डोजर वगैरह के लिए पहले से कंपनी ने पॉइंटिंग दी गई है। और इस ट्रैक्टर की डीजल फिल्टर की पोजीशन यहाँ पर दी है। इस ट्रैक्टर में आपको सिंगल डीजल फिल्टर ही देखने को मिलेगा। और इस ट्रैक्टर के अंदर डीजल से पानी अलग करने के लिए वाटर सेपरेटर फिल्टर भी कंपनी ने ऑफर किया। और यहाँ पर इसमें आपको टूल बॉक्स मिल जाता है, किसान भाई पाना वगैरह रख सकते हैं। चलिए अब मैं इस ट्रैक्टर का आपका बोनट खोल के दिखाता हूँ। तो भाई इस ट्रैक्टर के अंदर आपको रेजिगेटर भी काफ़ी बड़ी साइज का मिलता है। और भाई अगर बात करें इसके एयर क्लीनर के बारे में, तो इसके अंदर आपको सूखा ड्राई टाइप ही डबल एलिमेंट वाला एयर क्लीनर कंपनी ऑफर कर दी। इस ट्रैक्टर के रेजिगेटर में कंपनी जाली लगा के देती है, जिससे कि इसमें धूल वगैरह जम जाए तो भाई इसे निकाल के साफ़ कर सकते हैं। और भाई इसमें आपको फ्रंट में ही अठासी एच बारह वोल्ट की बैटरी मिल जाती है, एक्साइड की ट्रस्टेड ब्रांड। और यहाँ पर इसमें आपको रेजिगेटर में एक्स्ट्रा कूलेंट टंकी भी देखने को मिलती है। और इस ट्रैक्टर के अंदर आपको बोनट के अंदर डबल हाइड्रोलिक जैक मिल जाते हैं, जिससे कि ट्रैक्टर का बोनट काफ़ी आसानी से उठा सकें। और इसमें आपको यहाँ पर 12 वोल्ट का अल्टरनेटर भी कंपनी ऑफर करती है। उसी के नीचे आपको डबल डबल टेंडम पंप मिल जाते हैं, जो कि एक पावर स्टेयरिंग का है तो दूसरा हाइड्रोलिक लिफ्ट का है। तो भाइयों ठीक है, डबल डबल टेंडम पंप होने के कारण इसकी लिफ्ट क्षमता और भी बेहतर बना दी कंपनी ने। और यहाँ पर इसमें आपको यहाँ पर हाइड्रोलिक फिल्टर का भी काफ़ी बड़ी साइज है इसमें अन्य ट्रैक्टरों की तुलना में। और इसी के नीचे आपको इंजन ऑयल फिल्टर का पोजीशन भी दिया हुआ है। किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर के अंदर आपको बॉस कंपनी का फोर सिलेंडर लाइन पंप ही देखने को मिलेगा। और अगर बात करें भाई इसके इंजन के बारे में, तो इसके अंदर आपको फोर सिलेंडर पचपन एच पी चार हज़ार सतासी सी सी का तगड़ा इंजन कंपनी ऑफर करती है। और भाई इसमें दो हज़ार इंजन रेटेड आर पी एम पर काम करके लगभग 230 न्यूटन मीटर का टॉर्क निकालता है। इस ट्रैक्टर के अंदर नॉन टर्बो इंजन ही कंपनी ऑफर करती है। नॉन टर्बो इंजन लॉन्ग लाइफ तक चलता है। वहीं अगर आप बात करें इस ट्रैक्टर के लुक्स के बारे में, तो इसके अंदर आपको सामने कंपनी चार चार हेडलाइट ऑफर करती है, जिसमें आपको ऊपर में आपको दो हेलोजन बल्ब के साथ और नीचे एलईडी बल्ब के साथ कंपनी ने लॉन्च किया। इस ट्रैक्टर में आपको फोर डी जाली देखने को मिलेगी, चारों तरफ जाली है। और यहाँ इसमें अगर साइड से व्यू करें तो साइड में आपको sonalika की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, ठीक है भाइयों।
और इसमें सामने यहाँ पर sonalika क्रोम फिनिशिंग की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और चलिए अब इस साइड से व्यू करें तो इस साइड भी आपको क्रोम फिनिशिंग के साथ sonalika की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पर tiger डी आई पचपन की बैजिंग भी कंपनी मेंशन करती है। अब चलिए इसके फ्रंट टायर की बात करें तो इसके अंदर आपको सात पचास सोलह का ही कंपनी ऑफर करती है, ठीक है भाइयों। और यहाँ पर इसमें आपको मडगार्ड के अंदर ही आपको LED bulb with indication light मिल जाती है। और इसके फ्रंट टायर की बात करें तो इस रियर टायर की, सॉरी, इस रियर टायर की बात करें तो इसके अंदर आपको सोलह नौ अट्ठाईस का कंपनी रियर टायर ऑफर करती है। चलिए अब मैं आपको इस ट्रैक्टर का पिछला हिस्सा दिखाता हूँ। तो पिछला हिस्सा भी कंपनी ने काफ़ी हैवी और मजबूत बनाया है। वहीं अगर बात करें इस ट्रैक्टर के रियर एक्सल के बारे में तो इसके अंदर आपको हैवी ड्यूटी स्ट्रेट एक्सल के साथ ही कंपनी ने लॉन्च किया इस ट्रैक्टर को। वहीं अगर बात करें इसके पीटीओ पावर की तो भाई इसके अंदर आपको सिक्स स्प्लाइन सैंतालीस दशमलव तीस एच पी की बेहतर क्षमता वाली पीटीओ पावर मिलती है। और वहीं इसके अंदर टॉप लिंक के अंदर आपको थ्री पॉइंट मिल जाते हैं। और यहाँ पर कंपनी ने इसमें मडघाटों के अंदर रॉड लगा के दी है, जिससे कि मडघाट और भी बेहतर तरीके से मजबूत हो जाए। और यहाँ पर इसमें रिफ्लेक्सर प्लेट भी कंपनी लगा के देती है और दो लीटर तक का वाटर का फोल्डर भी कंपनी ऑफर करती है। भाई इसकी लिंकें भी कंपनी ने काफ़ी हैवी और मजबूत बनाई है। इसमें आपको जैक सिस्टम मिल जाएगा जिससे कि इम्प्लीमेंट हिले डोले ना। भाई अगर इसकी लिफ्ट कैपेसिटी की बात करें तो इसके अंदर आपको बेहतर क्षमता वाली 2200 किलोग्राम की लिफ्ट कैपेसिटी कंपनी ऑफर करती है। और इस ट्रैक्टर के अंदर आपको डबल डबल डिस्ट्रीब्यूटर बाल भी मिल जाते हैं। और इसके यहाँ पर मडघाट पे आपको brake light with indication light मिल जाती है। यहाँ पर इसमें आपको बैक लाइट मिलती है, रात के समय में काम करने में किसानों को काफ़ी मददगार रहती है। और यहाँ पर इसमें नंबर प्लेट के लिए भी कंपनी ने प्लेट लगा के दी है, ठीक है भाइयों। और इस ट्रैक्टर के फेंडर की चेक करते हैं अपन तो फेंडर में भी काफ़ी गैप दिया है, जिससे कि पडलिंग का काम करते समय फेंडर चौक ना हो। और इसमें आपको मडघाट के ऊपर ही grab handle, passenger grab handle company offer करती है। चलिए किसान भाइयों, अब इस ट्रैक्टर को आपके ऊपर चढ़ के ले चल, लेकर चलता हूँ। तो भाइयों ऊपर से कुछ आप इस प्रकार विजिबिलिटी है इस ट्रैक्टर की। इसकी स्टेयरिंग भी काफ़ी छोटी और कारों जैसी है। भाई अगर बात करें इसकी मीटर की तो इसमें आपको डिजिटल और एनालॉग मीटर कंपनी ऑफर करती है। यहाँ पर इसमें आपको हैंड रेस मिल जाती है और इसकी डीआरएल की स्विच है। और यहाँ पर क्रोम फिनिशिंग में डैशबोर्ड काफ़ी खूबसूरत दिया है कंपनी ने। और यहाँ पर इसमें आपको इस साइड कारों जैसा इसमें आपको हेडलाइट और हॉर्न का स्विच मिल जाता है ऑन ऑफ करने का। और इसका शटल है भाई, एयर ट्रैक्टर में सुपर शटल भी कंपनी ऑफर करती है। सुपर शटल का किसान भाई यही फ़ायदा रहता है, डोजर वगैरह और फिर कि, किसी भी यंत्र पे चलाते समय भाई उसी गियर में आप पीछे ले जाओ और उसी में आगे ले जाओ, ठीक है भाइयों। और यहाँ पर इसमें आपको engine cut off bar lever भी देखने को मिल जाता है यहाँ नीचे, ठीक है भाइयों। और चलिए अब बात करते हैं इसके ब्रेक टाइप की। तो भाइयों इसके अंदर कंपनी ने ऑयल इमर्स, तेल में डूबे हुए oil immerse multi disc brake ही कंपनी ऑफर करती है, ठीक है भाइयों, जो कि काफ़ी जैसे हैवी ट्रॉली पर लोड वगैरह पे काफ़ी तरी बेहतर तरीके से वर्क करते हैं। और यहाँ पर इसमें आपको पैर की रेस मिल जाती है, ठीक है भाइयों। और इस साइड आपको यहाँ पर मिरर भी कंपनी ऑफर करती है पीछे का व्यू देखने के लिए, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं इस ट्रैक्टर के गियरबॉक्स के बारे में। तो इसके अंदर आपको फुल्ली कांस्टेंट मेसी गियरबॉक्स कंपनी ऑफर करती है, जो कि साइड शिफ्ट गियर लीवर के साथ आता है। इसमें आपको एक दो तीन चार भाई चार स्पीड इस साइड मिल जाती है, ठीक है भाइयों। और भाइयों और इस साइड आपको इस साइड भाई इसकी क्लच के बारे में बात करें तो भाई इसमें आपको डबल क्लच कंपनी ऑफर करती है। इस साइड आपको हाई लो मीडियम का लीवर इस साइड देखने को मिल जाता है। तो भाई इसमें आपको बारह फॉरवर्ड बारह रिवर्स के साथ चौबीस स्पीड इस ट्रैक्टर के अंदर आपको मिलती है। इसमें आपको डबल क्लच मिलता है, ये इसकी पीटीओ लीवर क्लच है, इंडिपेंडेंट सेपरेट पीटीओ क्लच है, ठीक है भाई। उसी के नीचे आपको यहाँ पर पीटीओ लीवर दिया है, पाँच सौ चालीस standard RPM with reverse speed के साथ इसकी पीटीओ वर्क करती है। इस ट्रैक्टर के अंदर पैंसठ लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, ठीक है किसान भाई। और यहाँ इसमें आपको सीट के पास में ही पोजीशन एंड ड्राइव लीवर दिए हैं, जो कि किसान भाई काफ़ी आसानी से इसे ऑपरेट कर सकते हैं। उसी के बगल में आपको यहाँ डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व का लीवर भी दिया है, जैसे एम बी ब्लाउ वगैरह काफ़ी आसानी से ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पर इसमें आपको पार्किंग ब्रेक दिया है, जिससे किसान भाई काफ़ी आसानी से लगा सकते हैं, ठीक है किसान भाई। वीडियो यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।